तो फिर मैंने वहाँ पे ड्रामा क्लब को ज्वाइन किया। मैं ड्रामा क्लब की प्रेसिडेंट भी रही हूँ 5 साल।
अच्छा, बांग्लादेश के अंदर, क्या बात है।
हाँ जी। जी हाँ, तो वहाँ पे मैं प्रेसिडेंट भी थी और फिर मैं खुद मैंने एक्टिंग भी की, मुझे बहुत अच्छा लगता।
अस्सलाम वालेकुम जी, welcome back to my channel। Pakistani लड़की जो बांग्लादेशी ड्रामास में एक्टिंग कर रही है, वहाँ पे ड्रामास जो है उनको लिख भी रही है और बहुत अहम किस्म के काम जो है बांग्लादेश की जो ड्रामा इंडस्ट्री है उसमें अंजाम दे रही हैं। एक्टिंग इन्होंने बांग्लादेश में किस तरह स्टार्ट की और बांग्लादेश के ड्रामों में एक्टिंग करके इनका कैसा एक्सपीरियंस रहा, इन्होंने अपना पूरा का पूरा एक्सपीरियंस जो है शेयर किया है, अपना जर्नी शेयर किया है कि किस तरह ये बांग्लादेश में एक्टिंग के अंदर एंटर हुई और उन्होंने बहुत सारे ड्रामों में एक्टिंग की और उन्होंने बहुत ज़्यादा इंजॉय भी किया। अब बांग्लादेश के बारे में इनका क्या कहना है, ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है, इसको आप लोगों ने आखिर तक देखना है। वीडियो देखने से पहले मेरे चैनल पे आप लोग नहीं हुए हैं तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाजमी लाइक करें। तो चलते हैं, देखते हैं वीडियो, let's go.
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अब्दुल तवाब आपकी खिदमत में आज फिर दोबारा से हाजिर हूँ। नाज़रीन, आज की पॉडकास्ट में आप सबको welcome कहता हूँ और आज की पॉडकास्ट के जो स्पेशल गेस्ट है मेरे साथ हुमैरा नूरीन, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त एक्ट्रेस होने के साथ साथ एक बेहतरीन राइटर भी हैं, जो कि गुज़श्ता 5 साल इन्होंने बांग्लादेश के शहर चिटागोंग के अंदर बतौर एक्ट्रेस काम किया और न सिर्फ बतौर एक्ट्रेस वहाँ पे काम किया बल्कि ड्रामा क्लब की वहाँ पे बतौर प्रेसिडेंट भी वहाँ रही और एक बेहतरीन कारकर्दगी वहाँ पे उन्होंने दिखाई और कई छोटे बड़े अवार्ड भी अपने नाम किए।
5 साल, माशाअल्लाह।
इनसे बातचीत करेंगे और इनकी ज़िंदगी की जो कहानी है वो आज आपके सामने रखेंगे। आइए आज की पॉडकास्ट का बाकायदा आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप?
वालेकुम सलाम।
ठीक हैं?
अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक है सर?
बिल्कुल शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले तो आपको welcome कहते हैं आज की पॉडकास्ट के अंदर।
बहुत मेहरबानी, बहुत बहुत मेहरबानी, आपने बुलाया, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ आके आपसे बात करके और पूरी टीम का बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you, जज़ाकल्लाह। अच्छा, ये बताएं कि आपकी बुनियादी तालीम क्या है?
मैंने असल में मेरी बुनियादी तालीम जो है वो डिफरेंट जगहों की है। मेरे अब्बू असल में आर्मी में हैं, जिसका मुझे बहुत फ़ख्र है अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैंने पाकिस्तान के डिफरेंट प्रोविंसेस से लाइक ओकाड़ा से मैंने जो है वो मैट्रिक किया। उसके बाद पनवाकिल सिंध से मैंने FA किया। उसके बाद मैं BA के लिए बांग्लादेश चली गई और मास्टर मैंने इंग्लैंड से किया।
अच्छा, ये बांग्लादेश जाने की क्या वजह बनी वैसे?
सर एक्चुअली वहाँ पे बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी है जिसका नाम है एशियन यूनिवर्सिटी फॉर वुमेन। मुझे वहाँ से फुल scholarship मिला। I was a good student.
माशाल्लाह,
तो <laughs> जी, तो मेरे पेरेंट्स रियली में चाहते थे कि मैं बाहर जाऊँ, मुल्क से बाहर जाऊँ और पढ़ूँ। और उन्होंने, मेरे अब्बू ने मुझे बहुत सपोर्ट किया, मेरी अम्मी ने मुझे बहुत सपोर्ट किया। तो वो कहते थे कि और एक्चुअली मेरी फैमिली में, मेरी पूरी बहुत बड़ी फैमिली है माशाल्लाह, तो कोई भी लड़की इतना पढ़ी लिखी नहीं थी।
ओहो, नाइस।
और जैसे कि आप जानते हैं, एक छोटे से शहर में रह के दूसरे शहर में जाके पढ़ना भी बड़ा मुश्किल होता है।
ऐसे ही, नो डाउट,
तो एक दूसरे मुल्क में जाके पढ़ना तो it was like impossible thing. तो मेरे अम्मी अबू चाहते थे कि मैं बाहर जाऊं, पढ़ूं, उनका नाम रोशन करूं।
माशाल्लाह।
तो अल्हम्दुलिल्लाह जी।
हाँ, ये बताएं कि आपने बहुत सारी फील्ड थी उस वक्त जब आपने एक्टिंग स्टार्ट की, तो आपने एक्टिंग को चूज क्यों किया, आपने इस फील्ड को क्यों चूज किया?
एक्टिंग।
सर, ये मेरा पैशन रहा है।
सही।
यस, एक्चुअली जब मैं यूनिवर्सिटी लेवल पे गई तो मुझे लगा कि I really enjoy
ओहो,
acting. तो फिर मैंने वहाँ पे ड्रामा क्लब को ज्वाइन किया। मैं ड्रामा क्लब की प्रेसिडेंट भी रही हूँ 5
ओह अच्छा,
अच्छा, बांग्लादेश के अंदर, क्या बात है।
साल। हाँ जी। जी हाँ, तो वहाँ पे मैं प्रेसिडेंट भी थी और फिर मैं खुद मैंने एक्टिंग भी की।
नाइस यार,
मुझे बहुत अच्छा लगता था, बहुत मज़ा आता था। और एक्चुअली शुरू में जब मैं गई तो मैं बहुत ही ज़्यादा शाय थी, बहुत ज़्यादा शाय। तो वहाँ पे थिएटर पे जाके परफॉर्म करना, मुझे लगता है उसने मुझे कॉन्फिडेंस दिया और उससे मैंने पब्लिक स्पीकिंग सीखी।
नाइस।
नहीं, आप वहां पे किस लैंग्वेज में करती थी, उर्दू में या फिर हिंदी में या फिर बंगाली में?
हम ज़्यादातर इंग्लिश में ही करते थे जी, इंग्लिश में, उर्दू में, bangla में तो बहुत कम।
अच्छा,
तो जी, ज़्यादातर इंग्लिश में होता था।
और आप राइटर भी हैं?
हाँ जी, मैंने लिखा भी। सबसे पहले मैंने परफॉर्म किया खुद, उसके बाद हमने कुछ शोज भी प्रोड्यूस किए।
अच्छा।
So as part of my part and role of president of drama club, तो उसमें हमने चिटागोंग के अंदर और ढाका के अंदर हमने प्रोफेशनल बहुत बड़े थिएटर्स में हमने परफॉर्म किया।
ओह वाह यार, सो नाइस।
तो उसमें एक दो प्ले जो है वो मैंने अपनी यूनिवर्सिटी के अंदर और बाहर भी जो है वो हमने प्रोड्यूस किए थे। तो
अच्छा, मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा कि जैसे कि मुख्तलिफ शोबा जात हैं, हर शोबे का एक मोस्ट फेमस या एक अच्छी पर्सनैलिटी होती है, लोग जिसको फॉलो करते हैं, तो आप एक्टिंग में किसको फॉलो करती हैं?
सर, पाकिस्तान में डेफिनेटली माशाल्लाह बहुत बड़े नाम है। और जैसे कि हम थोड़ी देर पहले डिस्कस कर रहे थे कि हर कोई इन रियल लाइफ एक्टर ही है।
सही।
तो <laughs> बहुत दफ़ा एक्चुअली ये चीज़ स्पेशली वेस्ट में बहुत कॉमन है कि हम किसी के साथ बैठते हैं एंड this is culture, तो उनसे मिलके हमें खुशी ना भी हुई हो तो हम कहते हैं it is really nice to meet you. <laughs> तो this is true actually, हर कोई एक्टिंग ही कर रहा होता है वन वे और the other.
जी जी,
तो बाकी ये कि on the stage in front of the screen I think मैं माहिरा खान को बहुत पसंद करती हूँ, वो बहुत अच्छी एक्ट्रेस है। और उसके बाद मुझे शाहरुख खान भी बहुत पसंद है, he is very inspirational figure. तो मैं उनकी तरह नाम बनाना चाहती हूँ, अच्छा काम करना चाहती हूँ, if given opportunity.
सही। अच्छा, तो आप राइटिंग बहुत मज़े की करती हैं माशाल्लाह। मैंने आपकी पोइट्री भी पढ़ी और कुछ चेहरों से और कुछ ज़ुबानों से मैंने सुनी भी, माशाल्लाह मुझे बहुत अच्छी लगी, मैं बड़ा इंस्पायर हुआ और इसीलिए मैंने आपसे राब्ता भी किया कि आप हमारी पॉडकास्ट का हिस्सा बने।
शुक्रिया।
तो ये बताएं, आपने कब स्टार्ट की थी लिखना, लिखाना, ये लिखने वाला काम?
सर एक्चुअली जब मैं इंटरमीडिएट लेवल में थी तो उस वक्त थोड़ा बहुत मैंने लिखा, फिर I thought कि मैं शायद लिख सकती हूँ अगर मैं इस पर थोड़ा बहुत इंटरेस्ट लूँ। तो उसके बाद फिर जब मैं बांग्लादेश में थी तो स्पेशली जब मैं घर से दूर थी, फैमिली को मिस किया करती थी, तो फिर मैं थोड़ा बहुत लिखा करती थी। उस वक्त स्पेशली मैंने काफ़ी ज़्यादा लिखा, तो 100+ पोएम्स मैंने लिखी और वैसे भी मैंने एक प्ले भी लिखा हुआ है और काफ़ी कुछ लिखा हुआ है।
ज़बरदस्त।
जी
अच्छा, जो शुअरा हैं उनकी जो जो लिखते हैं उनके अपने एक अंदाज होता है माशाल्लाह।
बिल्कुल, एग्जैक्ट, बिल्कुल बिल्कुल,
हर फूल की अपनी खुशबू, हम किसी की वो बात तो नहीं कर सकते, लेकिन एक शायरी के मौजू होते हैं, टॉपिक्स हैं, तो आप किस टॉपिक पे ज़्यादा लिखती हैं?
जी जी। ज़्यादातर अगर कह लें तो मोहब्बत, इश्क, तन्हाई, और बहुत दफ़ा तो सर ऐसा होता है कि ये जस्ट नज़ूल होता है, ये जस्ट आमद होती है, so you don't even know कि आप किस टॉपिक पे लिखने वाले हैं, आपको क्या ख्याल, नज़रिया या कुछ ऐसा आपके माइंड में आने वाला है, तो वो फिर जब आता है उस वक्त और अपनी फीलिंग्स को आप अल्फाज दे देते हैं तो फिर उसके बाद ही आपको पता चलता है अच्छा अब ये उन्वान आपके सामने आया है। मुझे ये लगता है मेरे साथ हमेशा ये हुआ है, अगर मैं कभी ज़बरदस्ती लेके बैठूं कि जी आज मैंने मोहब्बत पे लिखना है या आज मैंने फैमिली पे लिखना।
ये वीडियो आप लोगों ने देखी है, पाकिस्तानी लड़की जो बांग्लादेशी ड्रामाज में एक्टिंग कर रही हैं, और उन्होंने शेयर किया कि किस तरह वो पाकिस्तान से बांग्लादेश पहुंची और क्योंकि इनको एक्टिंग का बहुत शौक़ था और उनकी हमेशा से ही ख्वाहिश थी कि ये ड्रामाज़ में आएँ, तो इन्होंने जी बांग्लादेश में एक्टिंग करना स्टार्ट की और बहुत सारे प्लेज़ में इन्होंने परफॉर्म किया, एक्टिंग की। और जैसे इन्होंने कहा कि ये ड्रामा जो वहाँ के एक क्लब हैं उनकी जो है प्रेसिडेंट भी रही, तो इनका जो एक्सपीरियंस है वो बहुत अच्छा रहा, मज़े का रहा और इनको बांग्लादेश में आके बहुत ज़्यादा जो कॉन्फिडेंस है वो भी मिला। और लाइक जैसे इन्होंने कहा कि पाकिस्तान से जब ये बांग्लादेश गई ग्रेजुएशन करने के लिए और इसी दौरान जो है एक्टिंग इन्होंने बांग्लादेश के अंदर शुरू कर दी। तो ये काफ़ी मज़े की मुझे स्टोरी लगी है और बहुत कम ऐसी चीज़ें होती हैं कि यार कोई पाकिस्तानी लड़की ऐसे बांग्लादेश में ऐसे एक्टिंग कर रही है। तो मैंने जो अभी तक देखी है ना उसमें ये फर्स्ट वन है जो बांग्लादेश में, बांग्लादेश के ड्रामास में बाकायदा एक्टिंग कर रही हैं। तो बहुत अच्छा लगा देख के। लाइक ये चीज़ें हैं कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान जो है ना एक कनेक्टिविटी बिल्ड करती हैं, हमारे दरमियान एक कनेक्शन बनाती हैं, एक रास्ता बनाती हैं कि हम लोग एक दूसरे को जान सकते हैं। तो बहुत अच्छा लगा मुझे ये देख के और ये पॉडकास्ट देख के, इनका बांग्लादेश का एक्सपीरियंस, चिटागोंग में ये इन्होंने काफ़ी लंबा अरसा गुजारा। आप लोग क्या कहेंगे, आप लोग जो भी कहना चाहते हैं लाज़मी बताएं। वीडियो को आप लोग लाज़मी लाइक और शेयर करें, ये वीडियो दूर दूर तक जानी चाहिए। I will see you till then, take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।